नमक वाले पानी में पैर रखकर ध्यान करने से क्या लाभ होता है? Mission Genius Mind से Sanjiv Malik. हम से बहुत सारे लोग नेगेटिव एनर्जी लेकर घूम रहे हैं, यानी उनके साथ नेगेटिव एनर्जीज अटैच हैं, उनके मन की अपनी नेगेटिविटी ही, मन की अपनी सोच या फिर बाहर से ली हुई नेगेटिविटी भी उनके ऑरा में शामिल हो जाती है। जब ऐसा हो तो आपका ध्यान में मन नहीं लगता, साथ ही साथ आपका मन बेचैन रहता है, विचलित रहता है, आप परेशान रहते हैं, घर में बहुत सारे नुकसान होने लगते हैं, वो मॉनेटरी हों या मन के लेवल पर हों या रिलेशनशिप इश्यूज हों, ऐसी बहुत सारी समस्याएं आनी शुरू हो जाती हैं अगर आपके ऑरा में नेगेटिविटी हो तो। ये जो सिंपल प्रयोग है ये आपको इस सारी नेगेटिविटी से छुटकारा दिलाएगा। आपने करना क्या है, सिंपली आप, आप एक आधा बाल्टी पानी रखकर या एक तिहाई बाल्टी पानी रखकर थोड़ा हल्का गर्म पानी लें, गुनगुना पानी लें और उसमें थोड़ा सा नमक डाल लें, एक आधा मुट्ठी नमक उसमें डालकर घोल लें और अपने पैरों को उसमें डिप करें और फिर Meditation शुरू करें, चैंटिंग करें। ओम की चैंटिंग कर सकते हैं या फिर सेवन चक्र वाला Meditation करें। आप पाएंगे कि अलग-अलग चक्रों पर जब आप ध्यान देंगे तो आप पाएंगे कि जिस चक्र के अंदर भी नेगेटिविटी होगी उस समय में आपके पैरों की सेंसेशन बढ़ने लगेगी, आपके पैरों में अजीब सी सेंसेशन फील होगी और थोड़े समय के बाद आपको पानी का रंग भी बदला हुआ महसूस हो सकता है, होता है। ये बहुत ही पावरफुल चीज है, आपको प्रूफ की तरह दिखता है कि आपके अंदर से नेगेटिविटी निकली है। पानी जो कि बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होता है, नॉर्मली जब आप पैर डालते हैं शुरू में क्रिस्टल क्लियर होता है, लेकिन जब ये ध्यान आप 10 मिनट भी कर लें, वैसे सेवन चक्र Meditation जो हमने डाला हुआ है, सेवन चक्र Meditation Sanjiv Malik आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो ये जो वीडियो डाला हुआ है ये लगभग 30 मिनट का है, लेकिन इसको आप 20 मिनट का भी बीच में से कर सकते हैं। शुरू का इंट्रोडक्शन पार्ट आप स्किप कर दें तो 20 मिनट में आपको अपने अंदर एक जबरदस्त चेंज महसूस होगा। ऐसे लगेगा कि शरीर की बहुत सारी गंदगी निकल गई, बहुत सारी नेगेटिविटी निकल गई और आपका शरीर बिल्कुल हल्का हो गया। इससे आपको जो लंबे समय से चली आ रही समस्याएं हैं उनसे छुटकारा पाने में मदद मिलेगी। अगर किसी की नज़र लगने के कारण या आपके ऑरा के कमज़ोर होने के कारण या किसी तरह की नेगेटिविटी आप पर सवार होने के कारण या ब्लैक मैजिक के कारण अगर आपके ऑरा में नेगेटिविटी आ गई थी तो उन सबसे छुटकारा पाने में आपको इससे मदद मिलेगी। ये छोटा सा उपाय है लेकिन बहुत पावरफुल है, करके देखिएगा। हफ्ते में 2 बार कर सकते हैं इसे, वैसे तो डेली भी कर सकते हैं, लेकिन जब नेगेटिविटी हो केवल तभी करने की जरूरत है, अदरवाइज नॉर्मल केस में हफ्ते में एक बार जरूर कर लें, आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत सुकून मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you, thank you very much.